नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CHIRAG CLASSES के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? आशा करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले BSF HCM and ASI भर्ती 2024 के बारे में। आप सभी को पता है काफी दिनों से कैंडिडेट को इसके फिजिकल का इंतजार है और इससे पहले हमने एक आरटीआई लगाई थी, उस आरटीआई का रिप्लाई भी आया था और उसमें बताया गया था कि जो आपका फिजिकल है वो दिसंबर के फर्स्ट वीक में होना तय है। ठीक है, इसके बाद में आईटीबीपी ने एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया था जिसमें यह बताया था कि इसका जो पीटी पीएसटी होगा वो 81 सेंटर में होगा और यहां पर इसका जो फिजिकल है वो दिसंबर के फर्स्ट वीक में होने वाला है, यानी दिसंबर के पहले सप्ताह के अंदर इसका फिजिकल होने वाला है। यानी अगर बात करें तो 9 से 10 दिसंबर के बीच में इसका फिजिकल हो जाएगा। तो अब बहुत सारे कैंडिडेट के मन में एक सवाल है कि सर अगर इस बीच में इसका फिजिकल होगा तो admit card कब जारी किया जाएगा, इसके साथ साथ 15 दिन हमारे पास शेष रहे तो हम फिजिकल कैसे क्लियर कर पाएंगे, 1600 मीटर की रनिंग किस प्रकार क्लियर कर पाएंगे। ठीक है, रनिंग के टिप्स भी इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं और यहां पर कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपसे चेक किए जाएंगे वो डॉक्यूमेंट आपको बताने वाला हूं, क्योंकि अगर जो डॉक्यूमेंट मैं बता रहा हूं वो पहले से अगर आप तैयार कर लेते हैं तो आपको बहुत बढ़िया फायदा मिलेगा। अगर आपके डॉक्यूमेंट पहले से तैयार नहीं है, ठीक है, डॉक्यूमेंट में कुछ मिस्टेक है तो आपको भर्ती से बाहर भी होना पड़ सकता है। ठीक है, तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस भर्ती से संबंधित जितने भी डाउट है आपको इस वीडियो के अंदर मैं क्लियर करने वाला हूं। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा जिससे भर्ती से संबंधित नई नई जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं, यहां पर अगर आप भी BSF HCM and ASI भर्ती 2024 की यहां पर तैयारी में लगे हुए हैं तो यहां पर चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट बुक मार्केट के अंदर आ चुकी है। यह पहली बुक आपकी देख सकते हैं, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर यानी स्टेनोग्राफर और हेड कांस्टेबल मिनिस्टर यानी HCM के लिए रहने वाली है। इस बुक के अंदर आपको 20 प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे विद सॉल्यूशन और इस बुक के अंदर आपको 2350 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विद सॉल्यूशन और ये बुक आपकी अकॉर्डिंग टू सिलेबस रहने वाली है। ये बुक हर हाल में अन्य बुकों से बेस्ट साबित होने वाली है। ठीक है, इसके बाद में अगर आप SAMANYA HINDI की तैयारी करना चाहते हैं, चाहे वो किसी भी एग्जाम की हो, तो यहां पर चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट बुक मार्केट के अंदर आ चुकी है। ठीक है, यहां पर यह बुक आप देख सकते हैं अकॉर्डिंग टू सिलेबस रहेगी और 2400 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिल जाएंगे विद सॉल्यूशन के साथ और यह बुक भी अन्य बुकों से बहुत सर्वश्रेष्ठ साबित होने वाली है। ठीक है, अब यहां पर इन दोनों बुक का कॉम्बो पैक मार्केट के अंदर आ चुका है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सभी बुक का लिंक दिया हुआ है, जाइए परचेज कीजिए और अपनी तैयारी को और भी ज्यादा बेहतर बनाइए। इसके साथ साथ यहां पर आप देख सकते हैं इस प्रकार की ये बुक है। जैसे आप इस बुक को अंदर से ओपन करोगे तो यहां पर सबसे पहले आपको इसका सिलेबस देखने को मिलेगा। सिलेबस के बाद में जितने भी आपके प्रैक्टिस सेट है उसकी आपको यहां पर लिस्ट देखने को मिल जाएगी और यहां पर आप देख सकते हैं पूरे प्रैक्टिस सेट को बढ़िया तरीके से डिजाइन किया गया है, सारे जितने भी आपके सब्जेक्ट है उनको यहां पर कवर किया गया है। इसके बाद में एक एक जैसे एक सवाल है उनका सॉल्यूशन भी आपको देखने को मिल जाएगा। अगर सॉल्यूशन की बात करें तो अल्टरनेट मेथड के साथ सॉल्यूशन दिया हुआ है, एक तरीका नहीं आता तो दूसरा तरीका देख के समझ सकते हैं। तो ऑल ओवर बहुत बढ़िया बुक है, इनका अन्य एडिशन भी आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सभी बुक का लिंक दिया हुआ है, जाइए परचेज कीजिए, अपनी तैयारी को और भी ज्यादा बेहतर बनाइए। अब सबसे पहले फ्रेंड्स यहां पर आप मैं बता देता हूं कि जब भी आपका फिजिकल होगा, लगभग 15 दिनों के समय आपके पास बाकी है और फिजिकल के लिए ये सारे डॉक्यूमेंट आपको यहां पर मांगे जाएंगे। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये आपके जो ऑफिशियल admit card के अंदर मांगे जाते हैं।
वही आपके सारे डॉक्यूमेंट है, तो इनको आप पहले से तैयार करके रखिए, ठीक है। इसके बाद में यहां पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, इस भर्ती का कंपटीशन बहुत कम है, इसका कट ऑफ भी कम जाएगा, क्योंकि पहले क्या होता था, पहले इसका एग्जाम होता था, लेकिन इस बार आपका क्या हो रहा है, फिजिकल पहले हो रहा है। तो जितने भी होशियार बच्चे हैं वो फिजिकल के अंदर बाहर निकल जाएंगे, इससे जो कट ऑफ ज्यादा जाती थी वो अब ज्यादा नहीं जाने वाली, ठीक है। इसके बाद में यहां पर आप देख सकते हैं फेज, इसका 3 फेज के अंदर ये भर्ती पूरी होने वाली है। सबसे पहले फिजिकल होगा, मतलब फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट यानी PST, उसके बाद में जैसे फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट, ठीक है। पीटी PST होने के बाद में आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, जितने भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट है। इसके बाद तीसरा फेज है जिसके अंदर स्किल टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल होगा, ठीक है। यहां पर बहुत सारे कैंडिडेट का एक डाउट है कि सर फिजिकल मेडिकल एक साथ होगा क्या, तो फिजिकल मेडिकल आपका एक साथ नहीं होगा, अलग अलग होने वाला है। इसके बाद में आपका जो फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट है, इसके अंदर आपकी जो रनिंग होगी मेल कैंडिडेट के लिए 1600 मीटर की रनिंग होगी 6 मिनट के अंदर, ठीक है, 6 मिनट और 30 सेकंड के अंदर, यानी 6.5 मिनट के अंदर 1600 मीटर की आपको रनिंग क्लियर करनी पड़ेगी अगर आप मेल कैंडिडेट है तो। अगर आप फीमेल कैंडिडेट है तो 800 मीटर की रनिंग आपको 4 मिनट 45 सेकंड के अंदर क्लियर करनी होगी। तो बहुत अच्छी खासी रनिंग है। यहां पर आपके पास समय भी लगभग 15 दिनों का है। अब यहां पर मैं आपको यह बताऊंगा कि 15 दिनों के अंदर आप कैसे इस रनिंग को क्लियर कर पाओगे, ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा। तो यहां पर कुछ रनिंग टिप्स है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, अभी आपके पास 15 दिनों का समय शेष है, तो आपको डिमोटिवेट नहीं होना कि हमारे पास इतना ही समय है, हम इसको क्लियर नहीं कर पाएंगे। तो आप बिल्कुल क्लियर कर पाओगे। जो भी मैं टिप्स बता रहा हूं उसको ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले क्या है कि रनिंग करने से पहले आप वार्म अप और स्ट्रेचिंग जरूर करें। जब भी आप ग्राउंड में जाते हैं, ठीक है, ग्राउंड में जाने से पहले आप अच्छे से जैसे थोड़ा सा जल्दी उठे, जल्दी उठने के बाद में आप थोड़ा सा गुनगुना पानी पिए और उसके बाद में फ्रेश होए। फ्रेश होने के बाद में अपने जूते लगाए, जूते लगाने के बाद में जैसे आप सपोर्टर वगैरह पहन सकते हैं, क्योंकि अगर बिना सपोर्टर आप दौड़ोगे तो पेट वगैरह इसमें आपका दर्द होगा। तो इसलिए आपको क्या करना होगा, सपोर्टर पहन के आपको आराम से ग्राउंड में जाना है। और ग्राउंड में जाते सीधे आपको रनिंग नहीं करना है। उसमें आपको क्या करना होगा, सबसे पहले रनिंग से पहले आपको वार्म अप की बहुत सारी एक्सरसाइज होती है, वार्म अप की एक्सरसाइज करना है। और जैसे ही आपकी रनिंग कंप्लीट हो जाए तो आपको स्ट्रेचिंग की भी एक्सरसाइज आपको जरूर करनी है, ठीक है। ये हो गया पहला पड़ाव। इसके बाद में यहां पर वार्म अप की एक्सरसाइज आप देख सकते हैं इस प्रकार की, अगर आप मेल कैंडिडेट हो तो इस प्रकार की एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, ठीक है। मेल एंड फीमेल दोनों के लिए यहां पर सारी एक्सरसाइज हमने रखी है। तो ये बहुत ही बढ़िया एक्सरसाइज है, इनको आप परफॉर्म कीजिए, आपकी रनिंग के अंदर आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके बाद में यहां पर आप देख सकते हैं रनिंग से पहले वार्म अप और स्ट्रेचिंग जरूर करें। यहां पर आप रस्सी वगैरह भी कूद सकते हैं और स्ट्रेचिंग जरूर करना है, क्योंकि अगर आप बिना स्ट्रेचिंग करोगे तो आपके मांस के अंदर खिंचाव आ जाएगा, आप लंबा नहीं दौड़ पाओगे, ठीक है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद में अब यहां पर सबसे बड़ा डाउट है कि सर हम जब भी रनिंग करते हैं तो सांस किस प्रकार से ले, ठीक है, नाक से सांस ले या मुंह से सांस ले। तो आपने देखा होगा बहुत सारे कैंडिडेट अपना मुंह से भी सांस लेते हैं, लेकिन मुंह से अगर जो भी कैंडिडेट सांस लेता है पूरी रनिंग, जैसे 1600 मीटर की रनिंग है, ठीक है, और अगर वो पूरा मुंह से सांस लेता है तो वो ज्यादा बढ़िया नहीं दौड़ पाएगा, ठीक है, और वो उसकी रनिंग भी कंप्लीट नहीं होगी। आपको क्या करना है, जैसे 1600 मीटर की रनिंग है तो जैसे आधी रनिंग होती है, जैसे 800 मीटर की रनिंग होती है, तो आपको क्या करना है, नाक से सांस लेना है और नाक से ही सांस को बाहर छोड़ना है, ठीक है। आपको ऐसा नहीं करना है कि नाक से सांस ले रहे हो मुंह से छोड़ रहे हो, या फिर मुंह से सांस ले रहे हो नाक से छोड़ रहे हो, ये गलती नहीं करना है। जिसे जैसे आधी किलो, जैसे शुरुआती जो आपकी रनिंग होती है लगभग 800 मीटर की रनिंग, तो आपको क्या करना है, नाक से सांस लेना है और नाक से ही उसको छोड़ना है, ठीक है। जैसे आपको लगता है कि आधे से ज्यादा हमारी रनिंग कंप्लीट हो गई है और आपको एक सूट मारना होता है, ठीक है। लास्ट में जो आप बहुत तेजी से दौड़ते हैं, आप सभी को पता है, तो उस तेजी से दौड़ते समय आपको क्या करना है, अपने नाक और मुंह दोनों को ओपन कर लेना है और आपको सांस लेते रहना है। जल्दी जल्दी नाक से और मुंह से सांस लेना और उसको तेजी से आपको बाहर निकालना है। अगर आप ऐसे करोगे तो आपकी जो रनिंग है वो बहुत बढ़िया हो जाएगी। अगर आप जैसे शुरुआती दौर है 15 दिनों के अंदर आप रनिंग क्लियर करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, तो यहां पर क्या होगा, सबसे पहले आप जैसे पहले दिन है तो आपको शुरू के अंदर 1600 मीटर नहीं दौड़ना है। लगभग 5 दिनों तक आपको धीरे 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 आपको अपना स्टेप बनाना है, ठीक है। लगभग आपको 2 किलोमीटर की रनिंग करना है शुरू के अंदर। आप तो जैसे लगभग आप अपनी 800 मीटर या जैसे 400-400 मीटर के 2 राउंड कुछ रेस्ट के साथ लगा सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि जाते ही आप 1600 या 2000 2 किलोमीटर आप दौड़ ले, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। लगभग 5 दिनों तक आपको उस माहौल के अंदर सेट होना है। फिर 5 दिन होने के बाद में आपको धीरे धीरे अपनी रनिंग को बढ़ाना है। फिर आपको 2 किलोमीटर की रनिंग दौड़ना है, 2 या 3 किलोमीटर की पूरी रनिंग आपको दौड़ने की कोशिश करना है, ठीक है। ये काम करना है कितने दिनों तक, लगभग आपको 4 दिनों तक ये काम करना है, ठीक है। 4 दिन यानी लगभग आपके पास कितने दिन हो गए, 5 और 4 9 दिन आपके कंप्लीट हो गए। अगर आप ऐसा लगातार करते हो, मेरी गारंटी है आप यहाँ पर 1600 मीटर की रनिंग भी दौड़ लोगे, ठीक है। इतनी हार्ड रनिंग नहीं है। फिर उसके बाद में जो भी आपके पास समय शेष रहता है उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको अपनी 1600 मीटर की रनिंग दौड़ना है, ठीक है। क्योंकि मैं यहाँ पर आपको लंबा क्यों दौड़वा रहा हूं, लंबा दौड़वाने का मेरा यही मकसद है क्योंकि आप इस 1600 मीटर की रनिंग के अंदर सेट हो जाइए, ठीक है। अगर आप 2 से 3 किलोमीटर दौड़ लगे तो 1600 मीटर फिर आराम से दौड़ लोगे, ठीक है। आपका माइंडसेट अच्छा रहेगा। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है, जाते ही आपको पूरी रनिंग कंप्लीट नहीं करनी है, ठीक है। धीरे धीरे आपकी रनिंग को बढ़ाना है। इसके बाद में यहां पर रनिंग में जैसे दौड़ने का तरीका, तो अगर आपकी शुरुआती दौड़ है लगभग 800 मीटर की दौड़ है तो आप लगभग पूरा पैर रख ही दौड़िए, ठीक है। अगर आप जैसे पंजों के बल दौड़ोगे तो आपके पंजों में दर्द भी हो जाएगा और आप ज्यादा लंबा नहीं दौड़ पाओगे, ठीक है। तो ध्यान रखिए, लगभग आधी रनिंग में आपको पूरा पांव पटकना है। जैसे आधे से ज्यादा रनिंग हो जाए फिर आपको पंजों के बल तेजी से दौड़ना है, ठीक है। इसके बाद में रनिंग टिप्स में आप अगर ध्यान से देखोगे दौड़ने का तरीका, पैर कैसे पटके, बॉडी को कैसे रखे, बॉडी आपको थोड़ा सा आगे झुकाव रखना है और पैर आपको लगभग जैसे 800 मीटर मैंने आपको बताया था पंजों के बल पूरा आपको पटकना है, सॉरी पूरा पैर पटकना है 800 मीटर की रनिंग में। उसके बाद जैसे आधे से ज्यादा रनिंग पूरी हो जाती है फिर आपको पंजों के बल दौड़ना है और आपका बॉडी का पोस्चर इस प्रकार रखना है। इसके बाद में सो जूते कौन से पहने, तो जूते आपका इस प्रकार के सेगा के जूते आते हैं, ठीक है। ये बहुत बढ़िया जूते आते हैं, हल्के जूते रहते हैं, तो आप इन्हें पहन के दौड़ सकते हैं, बहुत बढ़िया जूते हैं, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर डाइट में, तो डाइट में आप जैसे कच्चे चने हैं उनको भिगो के आप खा सकते हैं, रात को भिगो के रख दीजिए और सुबह उसको खा लीजिए, ठीक है। थोड़ा बहुत आपको रनिंग से पहले भी खा लेना है क्योंकि इससे एनर्जी आपके अंदर बनी रहेगी। इसके बाद जैसे रनिंग पूरी हो जाती है आपको इनको खा लेना है। कच्चे मूंग भी आते हैं, इनको भिगो कर खा लेना है। खसखस आती है, ये भी खा सकते हैं। इसके बाद में अनार का जूस है, जिनके अंदर खून की कमी है, जिनको लग रहा है कि मेरा शरीर में कमजोरी है, तो ये अनार का जूस वगैरह आप ले सकते हैं। इसके बाद में जैसे जिनका गला सूखता है वो शहद वगैरह भी ले सकते हैं। केले है तो ये डाइट के लिए अच्छे होते हैं, अंडे भी अच्छे होते हैं, ठीक है। तो ये सारी डाइट आप ले सकते हैं, इससे आपकी रनिंग और भी ज्यादा बढ़िया हो जाएगी। तो मैंने सारी आपको रनिंग टिप्स बता दी है। अब यहाँ पर अगर बात करें कि आपका जो फिजिकल है वो कब होगा, तो फिजिकल आपका कब होगा, 9 से 10 दिसंबर के बीच में आपका फिजिकल होने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है। इसके बाद में अगर एडमिट कार्ड की बात करें तो एडमिट कार्ड है आपका वो कब होगा, लगभग 25 से लेकर 28 तक, 25 से लेकर 28 दिसंबर तक आपका एडमिट कार्ड जारी हो जाएगा। तो ध्यान में रखिए एडमिट कार्ड आपका इसी दिन जारी हो जाएगा, आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है और रनिंग के ऊपर फोकस करना है। रनिंग जो आपका फिजिकल है वो 9 से 10 दिसंबर में ही होगा, ठीक है। तो आपकी फालतू की बातों में ध्यान नहीं देना है। I hope video अच्छा लगा होगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।